हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम भारतीय संविदा अधिनियम अर्थात Indian Contract act से संबंधित MCQs को सॉल्व करेंगे और प्रत्येक प्रश्न को उनकी प्रॉपर व्याख्या के साथ संबंधित केस और संबंधित जो सेक्शन है उनसे कोरिलेट करते हुए हम सारे प्रश्नों को हल करेंगे। और यह जो वीडियो है आपकी तैयारी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है, तो आप सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक हल कीजिए। और आप हमारे चैनल vidhikari पर इस प्रकार के और भी वीडियो पाने के लिए उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इसके बारे में आप अपने दोस्तों को भी बताइएगा। तो आइए देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न भारतीय संविदा अधिनियम से पूछे जा सकते हैं। तो पहला है, भारतीय संविदा विधि का प्रभाव कैसा है? तो भारतीय संविदा विधि जो है यह एक मौलिक विधि है, इसलिए इसका जो प्रभाव है यह भूतलक्षी नहीं होता है, क्योंकि मौलिक विधियां जो होती हैं उनका भूतलक्षी प्रभाव नहीं होता है। नेक्स्ट है, प्रस्ताव की परिभाषा किस संविदा अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो प्रस्ताव अर्थात प्रपोजल की जो परिभाषा है वह धारा टू ए के अंतर्गत दी गई है। और धारा टू ए के अनुसार कि जब एक व्यक्ति किसी बात को करने या न करने की अपना, अपनी जो रजामंदी है वह किसी अन्य व्यक्ति को इस आशय से बताता है या उसे इस आशय से उसके संज्ञान में ले आता है कि ऐसे कार्य के प्रति उसकी अनुमति प्राप्त कर सके या उसकी सहमति प्राप्त कर सके, तो इसे ही जो है संविदा अधिनियम के अंतर्गत प्रस्ताव कहा गया है। और जब उस व्यक्ति के द्वारा जिसके समक्ष यह प्रस्ताव किया जा रहा है ऐसा प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया जाता है, तो उसे जो स्वीकार किया जाता है तो उसे ही स्वीकृति कहा जाता है। और यह जो स्वीकृति है जब प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया जाता है तो उसे जो है वचन कहा जाता है। तो इस प्रकार से प्रस्ताव, स्वीकृति और वचन ये तीनों जो है एक दूसरे के साथ सह संबद्ध है या कोरिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रस्ताव क्या है? तो एक प्रस्ताव जो है अभी जैसे बताया हमने कि धारा टू बी के अनुसार एक प्रस्ताव जो है संबोधित व्यक्ति की सहमति प्राप्त करने के लिए कोई कार्य करने अथवा न करने के लिए उसकी रजामंदी है, तो इसे ही प्रस्ताव कहा जाता है। नेक्स्ट, संविदा अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत स्वीकृति को परिभाषित किया गया है? तो स्वीकृति को जो है धारा टू बी के अंतर्गत परिभाषित किया गया है और प्रस्ताव को धारा टू ए के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। तो स्वीकृति क्या है कि जब कोई प्रस्ताव किसी व्यक्ति से किया जाता है और उस व्यक्ति के द्वारा उस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया जाता है तो इसे ही स्वीकृति कहा जाता है। नेक्स्ट, प्रस्ताव स्वीकृत हो जाने पर क्या हो जाती है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा टू बी के अंतर्गत ही किया गया है कि कोई जो प्रस्ताव है अगर वह स्वीकार कर लिया जाता है तो वह वचन बन जाता है। और धारा टू बी के अंतर्गत जो टर्मिनोलॉजी यूज की गई है उसमें यह कहा गया है कि प्रस्थापना प्रतिगृहीत हो जाने पर वचन हो जाती है। तो आप खास करके Contract act में इतना ध्यान रखिएगा कि किसी भी शब्द को लेके अगर आपके दिमाग में कंफ्यूजन होता है तो आप तुरंत उसका इंग्लिश वर्जन देखिएगा, क्योंकि इसमें प्रस्थापना, प्रतिग्रहण, प्रतिसंहरण और इस तरह के जो टर्मोलॉजी यूज किए गए हैं तो इसमें जो नए स्टूडेंट हैं हिंदी मीडियम के वो तो कंफ्यूज हो ही जाते हैं, पुराने स्टूडेंट भी इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो आप जहाँ भी इन शब्दों को लेके कंफ्यूज होइएगा तो आप तुरंत जो है इंग्लिश टर्मोलॉजी क्या है उसको देखिएगा। नेक्स्ट, स्वीकृति के लिए केवल मानसिक संकल्प ही पर्याप्त नहीं है होगी, बल्कि इसके लिए लिखना, बोलना या अन्य बाहरी प्रकटन करना होगा। तो ऐसा निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किस केस में दिया गया था? तो यह निर्णय जो है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जो है भगवान दास बनाम भगवान दास बनाम गिरधारी लाल एंड सन्स के केस में दिया गया था। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि स्वीकृति केवल आपके व्यवहार से ही नहीं हो सकती है या केवल आपके मानसिक या जो आपका इंटेंशन है उसके द्वारा ही नहीं हो सकती है। इसके लिए आपको बोलना होगा या लिखकर प्रकट करना होगा या अन्य स्पष्ट माध्यम से यह बताना होगा कि आप जो है प्रस्ताव को स्वीकार कर रहे हैं। नेक्स्ट, भारतीय संविदा अधिनियम की निम्न धाराओं में से कौन सी धाराएँ स्वीकृति से संबंधित हैं? तो धारा टू बी के अंतर्गत स्वीकृति को परिभाषित किया गया है और धारा चार, धारा पाँच और धारा सात ये भी स्वीकृति से ही संबंधित हैं, क्योंकि धारा चार के अंतर्गत यह बताया गया है कि कोई जो संसूचना है, कम्युनिकेशन है, अगर वह कब माना जाएगा कि वह स्वीकृत हो गई है। और धारा पाँच के अंतर्गत यह बताया गया है कि जब कोई प्रस्ताव स्वीकार कर लिया जा गया है तो उसको रिवोक कैसा किया जाएगा, उसको जो है प्रतिसंहरित कैसे किया जाएगा। और धारा और धारा सात के अंतर्गत यह बताया गया है कि जो स्वीकृति है या प्रतिग्रहण है, आप देखिए प्रतिग्रहण जो है हमेशा अंग्रेजी में अगर देखेंगे तो उसके लिए एक शब्द यूज किया गया है प्रति एक्सेप्टेंस, लेकिन यहाँ कभी स्वीकृति यूज किया जाएगा तो कभी प्रतिग्रहण किया जाएगा तो कभी इस तरह के जो और शब्द हैं वो उसको यूज किया जाएगा। तो जो है स्वीकृति जो है ये धारा सात में बताया गया है कि स्वीकृति हमेशा आत्यंतिक होना चाहिए, अर्थात उसे किसी शर्त पे आधारित नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, भारतीय संविदा अधिनियम का निर्वचन खंड निम्न में से किस धारा में वर्णित है? तो निर्वचन खंड जो होता है अमूमन धारा दो में ही होता है, किसी भी विधि में अगर आप देखेंगे तो कहीं कहीं धारा तीन में दिया गया है, नहीं तो अमूमन दो में ही होता है। और निर्वचन खंड में क्या रहता है तो उसमें परिभाषाएं दी गई रहती हैं। तो धारा दो के अंतर्गत जैसे यहाँ पे है संविदा की परिभाषा है और प्रस्ताव की परिभाषा है, प्रतिग्रहण की परिभाषा है, प्रतिफल की परिभाषा है, तो इस तरह की जो परिभाषाएं हैं वो धारा दो के अंतर्गत दी गई हैं।
नेक्स्ट, कौन सा कथन सही है? तो पहला है प्रत्येक वचन करार है, तो यही सही है क्योंकि धारा दो ए के अंतर्गत, धारा दो बी के अंतर्गत यह बताया गया है कि जब प्रस्थापना प्रतिगृहीत हो जाती है तो वह वचन हो जाती है, अर्थात कोई प्रस्ताव है, यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया तो स्वी-, प्रस्ताव स्वीकार जब हो जाता है तो उसे ही वचन कहा जाता है। और जो वचन है धारा टू ई के अंतर्गत बताया गया है कि जो वचन है वह करार हो जाते हैं। कब करार हो जाते हैं? तो जब ऐसे वचन एक दूसरे के लिए प्रतिफल हों तो वो करार हो जाते हैं। नेक्स्ट, हर एक वचन और वचनों का हर एक संवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हो क्या कहलाता है? तो अभी हमने बताया कि धारा टू ई के अनुसार हर एक वचन और वचनों का हर एक संवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल है वह करार कहलाता है। ये तीसरा विकल्प सही है, करार कहलाता है। नेक्स्ट, ए बी को प्रस्ताव करता है और बी के द्वारा वह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया जाता है, तो ऐसे जो प्रस्ताव को स्वीकार कर लेने पर यह स्वीकृति क्या हो जाएगी? तो यह स्वीकृति जो है यह एक वचन हो जाएगी। इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा टू बी के अंतर्गत दिया गया है कि जो प्रस्थापना प्रतिगृहीत हो जाने पर अर्थात प्रस्ताव स्वीकार हो जाने पर वचन हो जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें संविदा नहीं होती है? तो इसमें पहला है ए अपने तोते को एक प्रस्ताव बोलना सिखा देता है और उसे बी के पास भेज देता है। तोता बी के सामने जाकर प्रस्ताव को बोल देता है और बी जो है तोते को अपनी स्वीकृति बता देता है। तो यह जो पहला है यही संविदा नहीं हो सकती है, क्योंकि संविदा होने के लिए वैध रूप से एक व्यक्ति को अपना जो किसी कार्य को करने या विरत रहने की जो अपनी रजामंदी है अन्य व्यक्ति को बताना होता है और उस व्यक्ति के द्वारा उस जो रजामंदी है उस पर अपनी स्वीकृति या अस्वीकृति करनी होती है। तो यहाँ वह व्यक्ति स्वयं जा नहीं जा रहा है या अपने पत्र आदि के माध्यम से भेजता तब भी वह संविदा बन सकता था, लेकिन एक तोते को बोलना सिखाकर भेज रहा है तो इसलिए यह स्वीकृति नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव मान्य है? तो पहला है एक दुकानदार का एक सूची पत्र, तो यह प्रस्ताव मान्य है। दूसरा है रेलवे की समय सारणी, ये भी मान्य है। तीसरा है वस्तुओं का एक दुकान में प्रदर्शन जिन पर दामों की पर्ची लगी हुई है, तो यह भी मान्य है, यह भी प्रस्ताव हो सकता है। लेकिन यह चौथा जो है यह प्रस्ताव नहीं हो सकता कि एक ग्राहक द्वारा दुकान से पुस्तक चुनकर दुकानदार के पास जाकर कहना कि मैं इस पुस्तक को खरीदना चाहता हूँ और दुकानदार हाँ कह देता है, तो यहाँ जो है न तो प्रस्ताव हो पाया है न ही स्वीकृति हो पाई है। तो इसलिए अगर यह व्यक्ति जो दुकानदार के पास जाकर कहता कि इस पुस्तक को खरीदना चाहता हूँ और दुकानदार कहता कि हाँ इसका मूल्य इतना है, उसके बाद जो ग्राहक है उस मूल्य को देने के लिए तैयार हो जाता, तब वहाँ पे प्रस्ताव का सृजन होता, अन्यथा यह प्रस्ताव जो है नहीं है अभी। नेक्स्ट, यह सिद्धांत कि किसी पूछताछ के संबंध में दी गई सूचना प्रस्थापना के लिए आमंत्रण होती है, तो यह सिद्धांत किस केस में प्रतिपादित किया गया था? अगर पूछताछ के संबंध में अगर कोई सूचना प्रस्थापना के लिए आमंत्रण हो सकती है, तो यह जो है कहा गया था हार्वे बनाम फैसी के केस में। इस केस में यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था कि किसी वार्तालाप या पूछताछ पूछताछ के दौरान कोई अगर सूचना दी जाती है तो वह प्रस्थापना के लिए आमंत्रण होती है, न कि प्रस्ताव होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा केस प्रस्थापना के आमंत्रण से संबंधित है? तो प्रस्ताव के आमंत्रण से संबंधित जो केस है वह हार्वे बनाम फैसी का केस है, पहला विकल्प। नेक्स्ट, एक सामान्य प्रस्ताव ऐसा प्रस्ताव है जो, तो एक सामान्य प्रस्ताव एक ऐसा प्रस्ताव होता है जो कि एक सामान्य जन को दिया जाता है और किसी भी व्यक्ति के द्वारा उसे स्वीकार किया जाता है। तो सामान्य प्रस्ताव सामान्य जनता के पक्ष में किया जाता है, अर्थात समाज का कोई भी व्यक्ति उसको स्वीकार कर सकता है। लेकिन अगर एक विशिष्ट जो है प्रस्ताव दिया जाता है तो विशिष्ट प्रस्ताव किसी स्पेशल व्यक्ति के संबंध में दिया जाता है और या वर्ग के संबंध में दिया जाता है, और इनमें से ये केवल यही व्यक्ति उसको स्वीकार सक, कर सकते हैं, अन्य व्यक्ति स्वीकार नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट, सामान्य प्रस्ताव पर कौन सा एक प्रसिद्ध वाद है? तो सामान्य प्रस्ताव पर एक सबसे महत्वपूर्ण केस है इसमें कार्लिल बनाम कार्बोलिक स्मॉल बॉल कंपनी का केस। और इस केस में कहा गया कि सामान्य प्रस्ताव का तात्पर्य यह होता है कि इसके रद्द होने से पहले जो इसकी शर्तें पूरी करता है या उसके जो दायित्व को पूरा करता है वह जो है उस प्रस्ताव को स्वीकार करता है, उसे स्वीकृत करता माना जाएगा। अर्थात समाज का कोई भी व्यक्ति जो कि प्रस्ताव की शर्तों को पूरा करता है और ऐसा जो शर्त पूरी की जाती है, ऐसे प्रस्ताव को रद्द किए जाने से रद्द किए जाने से पहले उसको स्वीकार करना होगा, तब वह स्वीकृति मानी जाएगी। तो यह केस जो है कार्लिल बनाम कार्बोलिक स्मॉल बॉल कंपनी का केस है। नेक्स्ट, ए अपने खोए हुए कुत्ते को किसी के द्वारा खोजे जाने पर उस व्यक्ति को एक हज़ार रुपये देने का प्रस्ताव करता है। तो यह किस प्रकार का प्रस्ताव है? तो ये जो है अपने खोए हुए कुत्ते को किसी व्यक्ति के द्वारा भी, अर्थात कोई भी व्यक्ति जो उसका कुत्ता खोज के लाएगा, एक हज़ार रुपये प्राप्त कर सकता है। तो यह एक सामान्य प्रस्ताव है। यह सामान्य प्रस्ताव का सबसे अच्छा उदाहरण है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन वचनदाता नहीं हो सकता है? तो इसमें से पहला जो प्रस्तावक है यह वचनदाता हो सकता है। वचनदाता का तात्पर्य ही प्रस्तावक होता है कि जो व्यक्ति किसी बात पे जो है अन्य व्यक्ति की सहमति प्राप्त करने के लिए कोई वचन देता है तो प्रस्तावक हो सकता है। जो व्यक्ति निविदा मांगता है, यदि ठेकेदारों ने निविदा जमा कर दिया हो तो यह जो है प्रस्ताव के अंतर्गत नहीं आता, अर्थात वचनदाता के अंतर्गत यह जो व्यक्ति निविदा मांगता है वह नहीं है। बाकी स्वीकार स्वीकारकर्ता जो है यह भी वचनदाता है। नीलामी विक्रय में बोली लगाने वाला व्यक्ति यह भी वचनदाता हो सकता है, लेकिन ये निविदा मांगने वाला व्यक्ति वचनदाता नहीं हो सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाद क्रॉस प्रस्थापना अर्थात क्रॉस ऑफर से संबंधित है? तो क्रॉस ऑफर से संबंधित जो केस है वह टिन बनाम हॉफमैन एंड कंपनी का केस है। नेक्स्ट, ए द्वारा डाक द्वारा बी को एक प्रस्ताव किया जाता है, अर्थात ए जो है डाक के द्वारा बी से एक प्रस्ताव करता है और बी के पास प्रस्ताव पत्र पहुंचने से पहले ही बी की मृत्यु हो जाती है और बी का जो पुत्र है वह प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है। तो यहाँ ए के दायित्व के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? तो यहाँ जो जो प्रस्तावक है, जिस व्यक्ति ने प्रस्ताव किया था कि बी उस प्रस्ताव को स्वीकार करे, तो यहाँ बी पहले ही मर चुका है, तो ए का जो प्रस्ताव है उसका स्वीकार करना बी के पुत्र के द्वारा स्वीकार किया जाता है। तो इस मामले में ए जो है उस अपने प्रस्ताव के लिए स्वीकार उत्तरदायी नहीं होगा, क्योंकि जो प्रस्ताव था केवल उसी व्यक्ति के द्वारा स्वीकार किया जा सकता है जिसको वह प्रस्ताव किया जा रहा है। अन्य व्यक्ति के द्वारा अगर उसे स्वीकार किया जाता है तो यहाँ ये उत्तरदायी नहीं होगा। नेक्स्ट, डाक द्वारा स्वीकृति उस समय पूर्ण होती है जबकि स्वीकृति का पत्र वो जो है पत्र पेटी में डाल दिया जाता है। तो ऐसा जो निर्णय है यह एडम्स बनाम, यह जो केस है यह एडम्स बनाम लिंडसेल के निर्णय पर आधारित है यह प्रश्न। और इसमें यह कहा गया था कि डाक द्वारा अथवा तार के द्वारा अगर स्वीकृति देने की दी जाती है तो ऐसी स्थिति में वह स्वीकृति तब पूर्ण मान ली जाएगी जबकि जो स्वीकृति का पत्र है उसे पत्र पेटी में डाल दिया जाता है। नेक्स्ट, धारा टू डी के अनुसार जो प्रतिफल है वह कैसा होना चाहिए? तो परि जो है प्रतिफल जो है यह पर्याप्त होना चाहिए, यह जरूरी नहीं है। यह पर्याप्त नहीं होना चाहिए तो ये भी जरूरी नहीं है, क्योंकि यह पर्याप्त हो भी सकता है और पर्याप्त नहीं भी हो सकता है। और तीसरा है यह वास्तविक होना चाहिए। तो यही कथन सही है प्रतिफल के बारे में कि जो प्रतिफल है वह वास्तविक होना चाहिए। और इस पर एक निर्धारित केस है केदारनाथ का केदारनाथ बनाम गौरी मोहम्मद का। तो इस केस में जो है यह निर्णय दिया गया था कि जो प्रतिफल है वह वास्तविक होना चाहिए। नेक्स्ट, कथन ए, संविदा में अजनबी व्यक्ति संविदा को लागू नहीं करा सकता है। तो यह कथन सही है कि जो संविदा का अजनबी व्यक्ति है वह संविदा को लागू नहीं करा सकता है। कारण उसका है कि वह संविदा का पक्षकार नहीं है, अतः वह लाभ नहीं प्राप्त कर सकता है। तो यह कथन भी सही है क्योंकि जो इसे जो है धारा 25 के अंतर्गत बताया गया है और इस सिद्धांत को प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है, अर्थात संविदा की गुप्तता का सिद्धांत कहा जाता है। के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है, इसके लिए अपरिचित व्यक्तिवाद नहीं ला सकता है। तो यही कथन सही नहीं है क्योंकि प्रतिफल से अपरिचित व्यक्ति जो है वाद ला सकता है, संविदा से अपरिचित व्यक्ति वाद नहीं ला सकता। अब संविदा से अपरिचित कौन होता है और प्रतिफल से अपरिचित कौन होता है, तो इसको समझने के लिए हम एक उदाहरण देखते हैं। तो ए और बी हैं, वह एक ऑब्जेक्ट है, सी इसके संबंध में आपस में संविदा करते हैं। तो ये संविदा ए और बी के बीच में हुई है, इसलिए यहाँ पे एक व्यक्ति एक्स जो है यह इस संविदा को प्रवर्तित कराने के लिए कोई वाद नहीं ला सकता है, क्योंकि एक्स जो है वह जो है इस संविदा से अपरिचित है, अर्थात इस संविदा से उसका कोई लेना देना नहीं है, इसलिए वह एक्स यहाँ पे वाद नहीं ला सकता है। तो यह तो उदाहरण हो गया कि कौन व्यक्ति संविदा से अपरिचित है। अब हम देखते हैं कि कौन व्यक्ति जो है प्रतिफल से अपरिचित है। तो प्रतिफल से अपरिचित का उदाहरण ये है कि ए और बी के बीच में कोई संविदा हो रही है, यह संविदा ए और बी बी के बीच में है, लेकिन इसका जो प्रतिफल है, मान लीजिए एक्स वस्तु के लेके खरीद विक्रय को लेके दोनों के बीच संविदा होती है, लेकिन इसका जो विक्रय है, मूल्य है, वह ए के पिता डी के द्वारा दिया जाता है बी को। तो ऐसी स्थिति में जो ए और बी हैं यह आपस में तो संविदा के पक्षकार हैं और डी जो है यह पक्षकार नहीं है, लेकिन यह व्यक्ति प्रतिफल दे रहा है और यहाँ पे ए प्रतिफल नहीं दे रहा है, लेकिन इसलिए जो ए है वह बी के लिए यह प्रतिफल से अपरिचित व्यक्ति है और ए जो है यह संविदा, डी जो है यह संविदा से अपरिचित व्यक्ति है। तो यहाँ डी जो है इस संविदा को प्रवर्तित कराने के लिए वाद नहीं ला सकता है, लेकिन वह प्रतिफल के संबंध में वाद ला सकता है। तो यही एक उदाहरण है कि कौन व्यक्ति संविदा से अपरिचित है और कौन व्यक्ति प्रतिफल से अपरिचित है। नेक्स्ट, वे वचन जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हैं या प्रतिफल का भाग हैं वे क्या कहलाते हैं? तो ऐसे जो कथन हैं जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हैं या प्रतिफल का भाग हैं तो उन्हें व्यतिकारी वचन कहा जाता है। और व्यतिकारी वचन की जो परिभाषा है वह धारा टू एफ के अंतर्गत दी गई है, टू एफ के अंतर्गत। और इसमें यह परिभाषा बताई गई है कि वे वचन जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हैं या प्रतिफल के भाग हैं तो वे आपस में व्यतिकारी वचन कहलाते हैं।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला है जो शून्य करार है वह हमेशा अवैध होता है, तो यह कथन सही नहीं है। और दूसरा है अवैध करार हमेशा शून्य होता है, तो यह कथन सही है। कि धारा टू जी के अंतर्गत यह प्रावधान है कि वह करार जो विधितः प्रवर्तनीय नहीं है तो वह शून्य होता है। यह धारा टू जी के अंतर्गत बताया गया है। नेक्स्ट, एक संविदा तथा सामाजिक करार के बीच क्या अंतर होता है? तो एक संविदा और सामाजिक करार के बीच मुख्य अंतर जो है वह आ, पालन की जो विधिक संबंध स्थापित करने का आशय से संबंधित है। तो अर्थात एक जो संविदा होती है यह संविदा हमेशा विधि जो है पालन करने के आशय से की जाती है, जबकि सामाजिक करार में ऐसा कुछ नहीं होता है, वहाँ विधिक संबंध नहीं होता है सामाजिक करार के अंतर्गत और बाध्यता नहीं होती है। लेकिन एक संविदा जो है उसमें विधिक बाध्यता होती है और कोई कोई व्यक्ति संविदा करने के बाद उससे मुकर नहीं सकता है। तो इसीलिए एक संविदा तथा सामाजिक करार के बीच जो मुख्य अंतर है वह विधिक संबंध बनाने के आशय का अंतर है। नेक्स्ट, एक करार जो उसके पक्षकारों में से एक या अधिक के विकल्प पर तो विधि द्वारा प्रवर्तनीय है किंतु अन्य पक्षकारों के विकल्प पर नहीं, तो ऐसे करार को क्या कहा जाता है? तो ऐसे करार को जो है शून्यकरणीय करार कहा जाता है, शून्यकरणीय संविदा कहा जाता है। और इसके बारे में जो प्रावधान है, इसकी जो परिभाषा है टू आई के अंतर्गत दी गई है। अब धारा टू आई के अंतर्गत क्या है कि वह करार जो उसके पक्षकारों में से एक या अधिक के विकल्प पर तो विधि द्वारा प्रवर्तनीय है किंतु अन्य पक्षकारों के विकल्प पर नहीं, तो उसे जो है शून्यकरणीय संविदा कहा जाता है। नेक्स्ट, जब टेलीफोन पर संविदा की जाती है तो वह संविदा जो है उसी स्थान पर पूर्ण मानी जाती है जहां स्वीकृति सुनी जाती है। तो यह जो है निर्णय किस केस में दिया गया था? तो ऐसा निर्णय जो है भगवान दास बनाम गिरधारी लाल के केस में दिया गया था। और इसमें सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा कहा गया कि जब दो पक्षकार टेलीफोन पर संविदा करते हैं तो संविदा ऐसे स्थान पर पूर्ण मानी जाएगी जहाँ वह प्रस्तावक जहाँ पर वह प्रस्तावक जो है स्वीकृति को सुनता है। अर्थात एक प्रस्तावक है टेलीफोन से बी को टेलीफोन के द्वारा प्रस्ताव देता है और बी जो है एक्स नामक स्थान पर उसे स्वीकार करता है, तो यह माना जाएगा कि उसकी जो स्वीकृति है वह एक्स स्थान पर पूरी की गई है। नेक्स्ट, संविदा फालतू समय की मजाकबाजी नहीं है, यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है यह लॉर्ड स्टोवेल का है। इन्होंने कहा कि संविदा जो है फालतू समय की मजाकबाजी नहीं है, और ऐसा जो निर्णय है इन्होंने डार्लिम्पन बनाम डार्लिम्पन के केस में कहा था कि संविदा जो है फालतू समय की मजाकबाजी नहीं है, अर्थात संविदा स्थापित करने के लिए आवश्यक है कि जो दोनों पक्षकार हैं संविदा के वे विधिक संबंध स्थापित करना चाहते हों।
नेक्स्ट, वचनात्मक विबंध पर निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण केस है? तो वचनात्मक विबंध पर महत्वपूर्ण जो केस है वह है केदारनाथ बनाम गौरी मोहम्मद का और Delhi cloth and general mills limited का। तो ये नेक्स्ट, संविदा की गुप्तता का सिद्धांत अर्थात प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का निम्नलिखित में से कौन सा अर्थ सही है? तो इसका जो प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है इसका सही अर्थ यह है कि जो संविदा के पक्षकार हैं वे ही उस पर दावा कर सकते हैं। तो अभी हमने बताया कि संविदा के जो पक्षकार हैं केवल वही दावा कर सकते हैं, यही है संविदा का गुप्तता का सिद्धांत। लेकिन जो प्रतिफल के पक्षकार हैं वह वो जो संविदा के प्रवर्तन में दावा नहीं कर सकते हैं, वह केवल प्रतिफल के संबंध में दावा कर सकते हैं, लेकिन संविदा को पालन कराने के लिए केवल संविदा के पक्षकार ही दावा कर सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है मैकग्रेगर बनाम मैकग्रेगर का केस, संविदा का आशय से संबंधित है। दूसरा है बीक्स बनाम टा, टाइबॉल्ट, तो यह केस सामान्य प्रस्ताव से संबंधित है। तीसरा है हेंडरसन बनाम स्टीवेंसन, तो यह जो है युक्त युक्त सूचना से संबंधित है। और चौथा है क्यूरी बनाम मीसा का, यह प्रतिफल से संबंधित केस है। तो इस प्रकार तो इस प्रकार से दो एक चार तीन अर्थात जो पहला विकल्प है यही सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है सत्यव्रत घोष बनाम मंगनी राम का केस, तो यह जो है असंभवता का सिद्धांत से संबंधित है, असंभवता का सिद्धांत चौथा ए का। और राजरानी बनाम प्रेम अदीब, तो इनका जो केस है यह अवयस्क के द्वारा करार से संबंधित है। और तीसरा है इंडोर्स लिमिटेड बनाम माइल्स फार ईस्ट कॉरपोरेशन, तो यह जो केस है यह स्वीकृति की सूचना से संबंधित है। और चौथा है हार्वे बनाम फेसी का जो केस है यह प्रस्ताव का आमंत्रण से संबंधित है। तो इस प्रकार से जो चार तीन दो एक अर्थात ये जो चौथा विकल्प है यही सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित करने वाले प्रश्नों की संख्या हमेशा ज़्यादा रहती है। आप अठारह का भी पेपर उठा के देख सकते हैं, तो उसमें लॉ वाले में भी और जीएस वाले में भी उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन सुमेलित करने के लिए दे दिए जाते हैं, पूछे जाते हैं। तो आप जो है वो इसी हिसाब से प्रैक्टिस अपनी करके जाइएगा। तो अंतःक्षेपी असंभवता का सिद्धांत यह विफलीकरण से संबंधित है। और प्रतिफल जो है यह शत प्रतिशत होना चाहिए, यह अवसर से संबंधित है। सद्भावनापूर्वक जो है यह संविदा का परम विश्वास की संविदा होती है। और डनलप न्यूमेटिक टायर कंपनी का जो केस है यह संविदा संबंध से संबंधित है। तो इस प्रकार से इसमें जो है दो चार और एक तीन, अर्थात इसका जो तीसरा विकल्प है यही सही है, दो चार एक तीन। नेक्स्ट, बेलफार बनाम बेलफार निम्नलिखित में से किस पर एक निदर्शक केस है? तो बेलफार बनाम बेलफार का जो केस है वह संविदा करने के आशय से संबंधित है, ये दूसरा विकल्प सही है। और इस केस में यह कहा गया कि पति द्वारा अपनी पत्नी को इलाज के लिए प्रतिमाह 300 पाउंड भेजने का वचन देना उनके बीच जो है विधिक संविदा का सृजन नहीं करता है। तो यह संविदा करने का जो आशय है, अगर इसके आशय से जब तक संविदा नहीं की गई है, जब तक वचन नहीं दिया गया है, तब तक उसका प्रवर्तन नहीं कराया जा सकता है। नेक्स्ट, संविदा अधिनियम की धारा चार के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसका उपबंध नहीं किया गया है? तो धारा चार के अंतर्गत जो है संविदा का ये संसूचना कब पूर्ण होती है इसके बारे में प्रावधान किया गया है। और इसमें जो है प्रस्थापना और प्रतिग्रहण का प्रतिसंहरण अर्थात रिवोकेशन के बारे में प्रावधान नहीं किया गया है, क्योंकि इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा पाँच के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, प्रतिग्रहण अर्थात स्वीकृत की जो सूचना है वह प्रतिगृहीता अर्थात स्वीकृतिकर्ता के विरुद्ध संपूर्ण हो जाती है। तो जो स्वीकृति की सूचना स्वीकृतिकर्ता के विरुद्ध कब पूर्ण मानी जाती है? तो यह जो है तब मानी जाती है जबकि ऐसी जो सूचना है वह प्रस्तावना करने वाले व्यक्ति के ज्ञान में आ जाती है। तो दूसरा विकल्प सही है। प्रस्तावना का प्रतिसंहरण कब होता है? तो प्रस्तावना का प्रतिसंहरण अर्थात रिवोकेशन जो है वह कैसे होगा, तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा छः के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार किसी प्रस्तावना का जो प्रतिसंहरण है वह जो धारा छः के अंतर्गत जो तरीके बताए गए हैं उन्हीं के द्वारा किया जा सकता है। तो इस प्रस्तावक की मृत्यु या उन्मत्तता से यदि उसकी मृत्यु या उन्मत्तता का तथ्य स्वीकृतिकर्ता के ज्ञान में प्रस्ताव स्वीकार करने से पूर्व आ जाता है, अर्थात जिस व्यक्ति ने प्रस्ताव किया है उसकी मृत्यु जो है स्वीकार, उसका जो प्रस्ताव स्वीकार करने से पहले ही स्वीकृतकर्ता के ज्ञान में आ जाता है या उसको पता चल जाता है, तो ऐसे जो प्रस्ताव का रिवोकेशन किया जा सकता है, ऐसे प्रस्ताव का प्रतिसंहरण किया जा सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन प्रस्ताव की वैध स्वीकृति है? तो कौन सा जो है इसमें से प्रस्ताव की एक वैध स्वीकृति है? तो इसमें जब स्वीकृति जो है प्रस्तावक द्वारा विहित रीति से की जाती है तो यह जो है प्रस्ताव की एक वैध स्वीकृति है। अर्थात जिस रीति से यह चाहा गया है प्रस्तावक के द्वारा कि उस शर्तों के आधार पर स्वीकृति की जाए और उसी के आधार पर स्वीकृति की जाती है, उसी रीति से की जाती है, तब यह स्वीकृति मान्य होती है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन संविदा के लिए आवश्यक नहीं है? तो संविदा के लिए जो आवश्यक शर्तें हैं इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा 10 के अंतर्गत किया गया है और इसके अनुसार सक्षम पक्षकार होने चाहिए, वैध विधिपूर्ण प्रतिफल और विधिपूर्ण उद्देश्य होना चाहिए। लेकिन इसमें युक्तियुक्त निर्बंधन और शर्तें जो है यह धारा 10 के अंतर्गत कहीं नहीं बताई गई हैं। नेक्स्ट, कथन ए अवयस्क की संविदा शून्य होती है, तो कथन सही है, कारण अवयस्क के हित में किया गया बंधक उसके द्वारा प्रवर्तनीय है। तो कथन सही है और कारण भी सही है, लेकिन जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो इस प्रकार से ए और आर दोनों सही है और आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट, अवयस्क द्वारा या उससे की गई जो संविदा है वह क्या है? शून्य है। और इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 11 के अंतर्गत दिया गया है। तो इसमें यह बताया गया है कि संविदा करने के लिए कौन व्यक्ति सक्षम है। तो धारा 11 के अनुसार जो अवयस्क व्यक्ति है या जो स्वस्थचित्त व्यक्ति नहीं है, तो ऐसे जो व्यक्ति हैं वह संविदा करने के लिए सक्षम नहीं है। और अगर संविदा करने में असमर्थ व्यक्ति के द्वारा संविदा की जाती है तो ऐसी संविदा शून्य होती है। और मोहरी बीवी बनाम धर्मोदास घोष के केस में कहा गया कि ऐसी जो संविदाएं हैं जो प्रारंभ से ही शून्य हैं, उनका जो समर्थन वयस्क होने पर नहीं किया जा सकता अवयस्क के द्वारा। नेक्स्ट, पागल खाने का एक रोगी जो कि बीच बीच में स्वस्थचित्त हो जाता है, अर्थात एक पागल खाने का जो रोगी है बीच बीच में वह सही हो जाता है, तो और जब वह सही होता है उस दौरान वह संविदा कर सकता है। पहला सही है और इसके बारे में प्रावधान है यह धारा 12 के अंतर्गत दिया गया है और यह जो प्रश्न है वो धारा 12 के दृष्टांत का पर आधारित है। और इसमें यह बताया गया है कि पागल खाने का एक जो रोगी है वह अगर अंतरालों के बीच स्वस्थ हो जाता है तो उन अंतरालों के दौरान वह संविदा कर सकता है। नेक्स्ट, सहमति शब्द की परिभाषा भारतीय संविदा अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो सहमति की जो परिभाषा है वह भारतीय संविदा अधिनियम की धारा तेरह के अंतर्गत दी गई है। और धारा तेरह में यह बताया गया है कि दो या अधिक व्यक्ति सहमत हुए तब कहे जाते हैं जब वे एक ही बात पर एक ही भाव में सहमत होते हैं और कोई सहमति जो है स्वतंत्र होनी चाहिए। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा चौदह के अंतर्गत बताया गया है। और धारा चौदह में यह बताया गया है कि जो कोई स्वीकृति है वह स्वतंत्र तब मानी जाएगी जबकि वह धारा पंद्रह से लेके बाईस तक में वह आती है। तो पंद्रह के अंतर्गत जो जब वह स्वीकृति प्रपीड़न के अंतर्गत न हो, असमयक असर के प्रभावित न हो, कपट से प्रभावित न हो, दुर्व्यपदेशन से न हो, भूल से न हो, तो इन चीज़ों से अगर मुक्त है कोई सहमति तो वह स्वतंत्र सहमति मानी जाएगी।
नेक्स्ट, एड आइडम या कंसेसस एड आइटम से क्या तात्पर्य है? तो इससे तात्पर्य है कि एक ही समान भाव से, अर्थात एक ही भाव से जब दो पक्षकार आपस में सहमत होते हैं, अर्थात एक ही बात पर और एक ही अर्थ में जब वे सहमत होते हैं, तो इसे ही जो है इंग्लिश विधि में एड आइटम या कंसेसस एड आइटम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, एक ही बात पर एक ही अर्थ में मतैक्य का क्या तात्पर्य है? तो इसका तात्पर्य है कि एक ही वस्तु के लिए एक ही अर्थ में करार होना। तो ये तीसरा विकल्प सही है। इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा तेरह के अंतर्गत जो सहमति या सम्मति परिभाषित है उसी परिभाषा के अंतर्गत यह दिया गया है। नेक्स्ट, भारतीय संविदा अधिनियम के अधीन निम्न में से कौन वैध संविदा के लिए आवश्यक है? तो एक विधिपूर्ण संविदा के लिए पक्षकारों के मस्तिष्कों का मिलन होना चाहिए, पक्षकारों के अधिकारों की वैधता की जांच करने के लिए मिलन तो ये नहीं आवश्यक है, पक्षकारों का प्रतिफल की विवेचना हेतु मिलन तो ये आवश्यक नहीं है, और इनका जो है प्रस्ताव और स्वीकृति को समझने के लिए मिलन तो ये भी आवश्यक नहीं है। तो यहाँ जो है पक्षकारों के मस्तिष्कों का मिलन होना आवश्यक है और उसके बारे में प्रावधान धारा तेरह के अंतर्गत दिया गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस वीडियो में हमने पचास प्रश्नों को हल किया है और आगे भी और भी वीडियो इसके हम ले आएंगे जल्दी ही। तो पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपकी तैयारी को बेहतर करने में ये सहायक होगा। आप हमारे चैनल vidhikari को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आगे के जो वीडियो हैं वो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।